नमस्कार दोस्तों असली प्राचिन तोटके यूटूब चैनल में आपका स्वागत करते हैं दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में हल्दी से जल्दी शादी करने का महा सक्ति साली उपाए बताने जा रहा हूँ दोस्तों अगर आप भी जल्दी शादी के बंदर में बंदना चाहते हैं तो हल्दी से आप रविवार के दिन योपाई करिएगा और आप भी जल से जल शादी के बंदर में बंद सकते हैं दोस्तों देखिए कई बार एक लड़का और लड़की अच्छी पड़ाई लिखाई करने के बाद दोस्तों नोगरी भी लग जाती है उसके बाद भी उनकी शादी में परिशानी आती है देखिए दोस्तो अगर आपका बरसपती कमजोर होगा तो आपकी शादी में प्रिशानी आएंगे बरसपती को मजबूत करने के लिए दोस्तो आपको हल्दी से एक उपाय करना होगा रविवार के दिन रविवार के दिन करें उपाए आप भी दोस्त जल से जल शादी के बंदन में बन सकते हैं और आपके लिए भी दोस्तो रिष्टे आने शुरू हो जाएंगे तो दोस्तो देखिए आपने रविवार के दिन सुब्रे चार बजे उठना है नहा दोकर साथ सुतरे कपड़े पहन कर आपने इस तरीके से कागस के ओपर थोड़ी सी हल्दी रखनी है और आपने एक रुद्राक्स की माला लेनी है दोस्तो जो आपको उपाए करना है ये उपाए आपने भगवान शिव के मंदिर में जाकर करना है दोस्तो वैसे तो बगवान की पूजा दोस्तो सोमार के दिन की जाती है लेकिन अगर आप रविवार के दिन योपाई करेंगे जल्दी शादी करने के लिए तो आपके लिए दोस्तो सक्तिसारी साबित होगा दोस्तो आपने क्या करना है रविवार के दिन सुबह आपने चार बजे उठना है नहादो कर बगवान बोले आपके मंदिर में जाना है और दोस्तो आपने इस तरीके से थोड़ी हल्दी लेनी है और दुराक्स की माला लेनी है मंदिर में जाकर दोस्तो बगवान के चर्नों म माथा देखना है और उसके बाद आपने क्या करना है शीविलिंग को सनान कराना है दूद दहीं सहथ के साथ आप शीविलिंग को सनान करा सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप हल्दी के जितनी आपकी उमर है दोस्तों आप शीविलिंग के ओपर उतनी बार तिलग करिएगा जितनी आपकी उमर है 30 साल की आपकी उमर 32 साल है आप उतने ही हल्दी से तिलब करिएगा और वहीं पर बैठ कर आप ने रुद्राक्स किमाला के साथ दोस्तो ओम नमाशिवाई मंतर का 108 बाद जाब करना है दोस्तो अगर आप यो पाए लगातार दोस्तो 16 रविवार तक कर लेते हैं बीना नागा किये तो दोस्तो आपके लिए जल से जल शादी के लिए रिस्तियाने शुरू हो जाएंगे और आप भी फिर कुमारे नहीं रहेंगे देखें दोस्तो ब्रस पती को मजबूत करने के लिए हल्डी विसेज मानी जाती हैं आपने क्या करना है हल्डी की एक पुडिया बनाकर आपने तक्ये के नीच रख कर सो जाएगा 16 दिन तक दोस्तो ऐसा करने से आपके लिए जल से जल शादी के लिए रिस्तियाने शुरू हो जाएंगे और आपका ब्रस पती भी मजबूत हो जाएगा दोस्तो अधिक जानकारी के लिए हमारे दिये गए नमबर पर कॉल करें हमारे यूटूब चैनल का उदेशन है उन लोगों की मदद करना जो किसी भी प्रोब्लम ने फसे होए हैं अधिक जानकारी के लिए दिये गए नमबर पर कॉल करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें आज की लितना ही जल मिलेंगे नए टोपिक के साथ धन्यवाद